भारतीय सेना
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में।
नागरिकों को तीन साल के लिए सेना में शामिल होने का मौका दे रही है। सेना ने इस प्रस्ताव पर विचार करना शुरू किया था, क्योंकि इसके रैंक को ज्वाइन करने के लिए आम लोगों को भी अभ्यर्थ करने का मौका दिया जाएगा।
दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे Indian Airforce में निकली तीसरी भर्ती के बारे में। तो दो भर्तियां दोस्तों बिहार के लिए और पंजाब के लिए जो निकली हुई हैं उनके बारे में मैं ऑलरेडी video बनाकर अपलोड कर चुका हूं।
इस प्रस्ताव का नाम टूर ऑफ ड्यूटी रखा गया। ये प्रस्ताव वास्तव में भारतीय सेना का प्रयास का हिस्सा जिसमें देश के योग्य युवाओं को अपने लिए काम करने का मौका देने का अभियान शुरू किया गया ऑफिसर्स और शॉर्ट सर्विस कमीशन यानी कि एसएससी के ज़रिए
तो अगर आप बिहार या पंजाब के रहने वाले हैं तो आप उन video को देखें, क्योंकि दोस्तों आप अगर 12th पास हैं तो आपके पास में Indian Airforce को ज्वाइन करने का एक सुनहरा मौका है। तो दोस्तों आज की video में हम डिस्कस करेंगे Indian Airforce में निकली एयरमैन की भर्ती के बारे में।
के ज़रिए कम से कम 10 साल के लिए युवाओं को सेना में भर्ती होने का मौका दिया जाएगा।
तो अगर आप भी हैं दोस्तों 12th पास और वायुसेना के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
दोस्तों, जो एसएससी के थ्रू 10 साल के लिए ऑफिसर आप इंडियन आर्मी में भर्ती होकर देश की सेवा कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट बस इतनी ही होगी कि आपको इस video को बस last तक देखना है और अगर video आपको पसंद आए तो आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करें और एक video को लाइक ज़रूर कर दें।
पहले ये पाँच साल के लिए पिछले कुछ सालों में इसको बढ़ाकर दस साल कर टर्म में दोस्तों यहाँ पर अभी तीन साल के लिए युवाओं को मौका दिया जाएगा। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ये जो एसएससी है इसमें केवल ऑफिसर्स ही भर्ती होते हैं, लेकिन अभी ऑफिसर्स और जवान मतलब सोल्जर्स की भर्ती चरण में एक हज़ार जवान दस सोल्जर्स यानी कि सौ ऑफिसर्स भर्ती किए जाएँगे प्रोजेक्ट के तौर पर।
तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर न्यूज़ में नोटिफिकेशंस की डिटेल दी जा रही है। दोस्तों यहाँ पर कहाँ कहाँ पर भर्ती निकली हुई है मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा, कोई भी यहाँ पर बिल्कुल धांधलीबाजी नहीं है। जैसे कि मैंने देखा है दोस्तों अदर चैनल्स पे कि बहुत ज़्यादा फेक वीडियोस डालते रहते हैं, लेकिन दोस्तों आपको हमारे चैनल पर कभी भी ऐसा नहीं मिलेगा।
पहले इसके ज़रिए भर्ती होने वाले युवाओं का कार्यकाल पाँच साल के लिए रहता था, जिसे बाद में दस साल कर दिया गया।
हम एक भी video डालते हैं जिसका ऑनलाइन नोटिफिक मतलब जो Official Notification है वो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाता है, जब तभी हम video को बनाते हैं।
गौरतलब है कि भारतीय सेना को सालों से अधिकारियों की कमी हो रही थी और इसके लिए काफ़ी बदलाव सृजन करने का इरादा था। अभी इन्होंने आपको बताया कि इसमें जो भर्ती होगी वो थर्टी सेवन
तो दोस्तों आपके लिए बिल्कुल भरोसा करने लायक चैनल है ये, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर केवल वही वीडियोस डालते हैं जो कि सच में भर्ती निकली हुई है।
जवानों की कमी हो चुकी है। इसके लिए तीन साल के लिए आम नागरिकों के लिए भी अप्लाई करने का मौका दिया जाएगा
ठीक है, तो एयरफोर्स की ये तीसरी video है दोस्तों। इस समय एयरफोर्स में भर्ती चल रही है और ये ओपन भर्ती है।
देश की सेवा करना चाहते हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
आपको केवल एक बार प्री रजिस्ट्रेशन करना है जिसका 2 दिन का टाइम दिया गया है।
भारतीय सेना में तीन साल के लिए साल पास जानते हैं यहाँ पे टूर ऑफ ड्यूटी है क्या।
प्री रजिस्ट्रेशन करने के बाद में दोस्तों आपके लिए क्या करना है, देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके सामने यहाँ पर क्लिक किया हुआ है और यहाँ पर मैं इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेता हूँ।
इसका मतलब यह है कि आम लोगों को तीन साल तक सेना में किसी अधिकारी और जवान के रैंक पर हो सकेगा।
ठीक है, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। ऊपर वाली जो दो नोटिफिकेशंस हैं उनकी मैं पहले से ही video बना चुका हूँ।
इस प्रस्ताव का नाम टूर ऑफ ड्यूटी रखा गया है। इंडियन आर्मी के सूत्रों का कहना है कि इस तरह के एक प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है।
तो ये है दोस्तों आपका वो नोटिस।
इस प्रस्ताव में आम लोगों को तीन साल तक सेना में देने की सेवा करने का मौका।
ठीक है, इसको मैं आपको बिल्कुल जूम करके दिखाऊंगा जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, तो ये भर्ती कब से कब होना है वो मैं आपको सबसे पहले बता दूं।
तो दोस्तों एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं आपके लिए बता देना चाहूँगा कि यहाँ आपके लिए आपने कई जगह पे ये शायद देखा नहीं होगा, भर्ती होगी, लेकिन यहाँ पे दोस्तों पहले चरण में जो प्रोजेक्ट के तौर पर भर्ती की जाएगी उसमें सौ अधिकारियों और एक हज़ार जवानों तो ये बात बिल्कुल पक्की है कि इसमें सौ अधिकारी और एक हज़ार जवानों के लिए तीन साल इंडियन आर्मी में भर्ती किया जाएगा।
आप देख सकते हैं यहाँ पे Indian air force invites unmarried male candidates to appear in recruitment rally from 9 October 2020 से 19 अक्टूबर 2020 to join as air force airman. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपका अगर आप एयरमैन की तरफ से airman as a airman join करना चाहते हैं Indian Airforce को, तो आपके लिए ये बहुत ही काम की video है।
अगर ये चरण सक्सेसफुल रहा और चरण भी आएँगे जिसमें सभी के लिए होने का मौका मिल सकेगा।
एयरमैन दोस्तों क्या होता है, एयरफोर्स की एक सबसे नीची पोस्ट होती है, मतलब आप कह सकते हैं ये सिपाही, कांस्टेबल, जैसे आर्मी में जीडी की भर्ती होती है उसी तरह से दोस्तों एयरफोर्स में एयरमैन की भर्ती होती है।
नौकरी और ये भर्ती देश की सेवा करना चाहते हैं। तो अगर आप भी हैं तो चाहते हैं तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब पार्ट आने वाला है मैं आपके लिए बताऊंगा कि इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको क्या क्या चीज़ आवश्यक क्या उम्मीद करता हूँ लाइक वीडियो
ये सबसे लोएस्ट पोस्ट होती है। इसके बाद में आपको प्रमोशन मिलते रहते हैं और आप अच्छे रैंक पे भी पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं कुछ उसके बारे में हम, हम डिस्कस कर लेते हैं।
अगर आप सच्चे सिपाही बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप अपनी फेसबुक वॉल पे एक एक बार शेयर जिससे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और सभी के लिए इस भर्ती में अप्लाई करना बहुत
सबसे पहले तो मैं आपको दोस्तों बता दूं कि इस भर्ती की जो ऑनलाइन प्री रजिस्ट्रेशन हैं वो 27 सितंबर से 28 सितंबर तक किए जाएंगे, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स की ये जो रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर, तो उसका नाम है दोस्तों W W W dot airman selection dot C D A C dot in.
चलिए दोस्तों, पेश करते हैं आज की वीडियो। कल फिर मिलेंगे इसी वीडियो में पार्ट टू लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।
इस वेबसाइट पर आके दोस्तों आपको क्या करना है, 27 तारीख 11 बजे से 28 तारीख शाम 5 बजे तक आपको अपना रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर देना है, ठीक है।
वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।
यहाँ पर कुछ डेट्स दी गई हैं, इसके बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों। 9 अक्टूबर 2020 से 13 अक्टूबर 2020 के बीच में अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो आपको कॉल लेटर के द्वारा दोस्तों बुलाया जाएगा। और आपके लिए दोस्तों आपका जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा 9 से 13 अक्टूबर के बीच में पर डे दोस्त पर डे 175 कैंडिडेट्स के लिए ही बुलाया जाएगा, ठीक है। तो इसको अब मैं जूम कर लेता हूं जिससे आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आए, आपको कोई भी डाउट नहीं रहे, आप खुद भी पढ़ सकते हैं। 9 अक्टूबर 2020 से 13 अक्टूबर 2020 तक दोस्तों ग्रुप एक्स की भर्ती है, जिसमें आपको physical test, written test, aptitude test 1 and aptitude test 2 ये टेस्ट आपके लिए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों 14 अक्टूबर को रिजर्व डे रखा गया है और 15 से 19 अक्टूबर के बीच में आपका सेम टेस्ट फिर से होगा। मतलब एक कैंडिडेट्स का दो बार टेस्ट नहीं होगा, अलग-अलग कैंडिडेट्स के लिए अलग-अलग डेट पे बुलाया जाएगा, ठीक है। और जो आपका पर डे टेस्ट होगा दोस्तों, आप देख सकते हैं पर डे आपके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है 175 कैंडिडेट्स पर डे आपको बुलाया जाएगा इन एक्टिविटीज़ के लिए। तो इस भर्ती में शामिल होने के लिए आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए दोस्तों, आप देख सकते हैं 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों group X trade except education instructor, इसके लिए दोस्तों आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, ये जो भर्ती के लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि दोस्तों 12th पास होना जरूरी है और 12th में आपके दोस्तों 50% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ध्यान से पढ़िए, passed intermediate ten plus two equivalent examination with math, physics and English. तो आपके पास में मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश सब्जेक्ट होना अनिवार्य है 12th में, और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में और आपके ओवरऑल जो परसेंटेज होनी चाहिए वो 50% से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम आपकी हाइट की, चेस्ट की, ये सभी आपको जानकारी दे देते हैं। तो आप यहाँ पर अगर आएंगे तो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जाएंगे तो आपके लिए ये पता चल जाएगा कि आपकी जो हाइट है वो कितनी है, कितनी रिक्वायरमेंट है, ठीक है, फिजिकल ऑब्लिक मेडिकल स्टैंडर्ड। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो आप देखेंगे जो आपकी मिनिमम हाइट है वैसे 152.5 सेंटीमीटर है, लेकिन एयरफोर्स आर्मी नेवी में अलग अलग ट्रेड के लिए अलग अलग हाइट ली जाती है। तो ये नीचे ये दोस्तों जो ट्रेड दी गई हैं, Autotech, GTI and PGI, air force police और म्यूजिशियन। तो हिल स्टेशन और अदर स्टेट्स के लिए ये हाइट दी गई है, इसको आप ध्यान से पढ़ लें, ठीक है, और समझ लें। अगर आप ऑटोटेक के लिए दोस्तों अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए जो आपकी हाइट की रिक्वायरमेंट होगी वो 162 सेंटीमीटर होगी, और अगर आप हिल एरिया के रहने वाले नहीं हैं तो आपके लिए जो हाइट की रिक्वायरमेंट है वो 165 सेंटीमीटर है। इसी तरह से सभी दोस्तों जो वैकेंसीज हैं, ट्रेड्स हैं, इनकी हाइट की रिक्वायरमेंट यहाँ पर दी गई है। आप इसका जो नोटिफिकेशन है हमारे टेलीग्राम चैनल जिसका लिंक मैं इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके और आपके इसके लिए आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको जो चेस्ट होगा दोस्तों वो आपका 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ में होगा और मिनिमम आपका चेस्ट होना चाहिए 77 टू 82 सेंटीमीटर। उसके बाद में आपका जो वेट है दोस्तों वो आपके हाइट और एज पर निर्धारित होगा। आपकी हाइट और एज के हिसाब से आपको जो है वो वेट लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम आपको एक चीज़ और बता देना चाहते हैं कि इसमें ये जो परमानेंट भर्ती है दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए छुट्टी और मतलब आपका जो पेंशन है, सबसे बड़ी बात कि इस भर्ती में आपको पेंशन भी दी जाएगी, ठीक है। तो ये दोस्तों भर्ती कहाँ पर है अभी हम उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ आपको ले जाना चाहता हूँ दोस्तों। ये जो भर्ती निकली हुई है दोस्तों, आप देखेंगे यहाँ पे नोटिफिकेशन में साफ-साफ दिया गया है 9 अक्टूबर 2020 से 19 अक्टूबर 2020 के बीच में दोस्तों ये भर्ती होनी है। और ये भर्ती होनी है दोस्तों ग्रुप एक्स के लिए। कौन-कौन सी ट्रेड्स हैं? टेक्निकल ट्रेड्स के लिए एक्सेप्ट एजुकेशन इंस्ट्रक्टर। और ये भर्ती कहाँ पर होनी है दोस्तों? At 5 airman selection centre and Kendriya Vidyalaya 2 airforce Jodhpur Rajasthan, ठीक है। तो ये जो भर्ती है दोस्तों वो राजस्थान के युवाओं के लिए है और इसका जो लोकेशन है वो 5 airman selection centre and Kendriya Vidyalaya 2 airforce Jodhpur station. तो जोधपुर में ये भर्ती होगी दोस्तों, जो कि 9 अक्टूबर से 20 अक्टूबर 2019 अक्टूबर 2020 के बीच में चलेगी, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो भर्ती है दोस्तों all of the district of Rajasthan. तो राजस्थान में आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। एक चीज़ आपको और बता देना चाहता हूं दोस्तों, यहाँ पर Indian Airforce में इस समय तीन स्टेट के लिए भर्ती निकली है। तीनों स्टेट की वीडियोस मैं बना चुका हूँ, पंजाब, राजस्थान और हरियाणा। अगर आप पंजाब, राजस्थान और हरियाणा के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। और सभी के मतलब बिल्कुल सेम है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है, आपका जो ऑनलाइन आवेदन करने की टाइम है वो सेम है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है, ट्रेड सेम है, मतलब सब कुछ सेम है। लेकिन ये जो भर्ती है वो तीन स्टेट के लिए अलग अलग नोटिफिकेशन में जारी की गई है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों video आपको पसंद आई होगी। अगर video pasand aye तो video को लाइक ज़रूर कर देना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई video के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।